दिल्ली में केंद्र सरकार के अध्यादेश का मामला आज रामलीला मैदान पहुंच गया, जहां दिल्ली के मुख्यमंत्री ने केंद्र सरकार को जमकर खरी खोटी सुनाई। Arvind Kejriwal ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर तीखा प्रहार किया और फिर से चौथी पास राजा की कहानी सुनाते हुए रामलीला के मंच से पीएम पर इशारों में हमला बोला।
ये कहानी एक राजा की है, एक चौथी पास राजा की कहानी है, एक अहंकारी राजा की कहानी है, एक भ्रष्टाचारी राजा की कहानी है। आप लोगों ने राजा और रानी की कई कहानियां सुनी होंगी। इस कहानी में राजा तो है, रानी नहीं है।
कहानी के जरिए केजरीवाल ने प्रधानमंत्री मोदी की शिक्षा पर फिर से सवाल उठाए।
राजा तो अनपढ़ था, उसे तो कुछ आता नहीं था। अफसर आते उस अनपढ़ राजा से जहां मर्जी साइन करा लेते, जहां मर्जी जो मर्जी साइन करा लेते।
Arvind Kejriwal चौथी पास राजा की कहानी इससे पहले दिल्ली विधानसभा में भी सुना चुके हैं, जिसको लेकर बीजेपी ने केजरीवाल ने रामलीला मैदान के मंच से ऐलान किया कि भ्रष्टाचार के बाद अब वो तानाशाही के खिलाफ जंग लड़ेंगे। केजरीवाल रैली से पहले देश के कई राज्यों का दौरा भी कर चुके हैं और अलग अलग नेताओं से केंद्र सरकार के खिलाफ जंग में एक साथ आने का आह्वान भी कर चुके हैं। इसी रणनीति के तहत केजरीवाल ने आज अपने निशाने पर सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी को रखा।
एक दिन कहते हैं दो हजार का नोट आएगा, पांच साल बाद कहते हैं दो हजार का नोट जाएगा। अरे इनको समझ ही नहीं है। आप लोगों ने कोई समझदार प्रधानमंत्री बनाया होता, कम से कम ये तो बता देगा दो हजार का नोट आएगा कि जाएगा।
केजरीवाल ने प्रधानमंत्री पर सुप्रीम कोर्ट का सम्मान नहीं करने का भी आरोप लगाया।
उन्नीस मई को देश के प्रधानमंत्री ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश को खारिज कर दिया। दोस्तों, देश की सबसे बड़ी अदालत के देश के सबसे बड़ी अदालत के फैसले को प्रधानमंत्री ने खारिज कर दिया।
Arvind Kejriwal ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार छिन जाने के बाद से केंद्र सरकार पर लगातार हमलावर रहे हैं। केजरीवाल के हमले के बाद बारी बीजेपी की थी। बीजेपी ने भी केजरीवाल पर ताबड़तोड़ पलटवार करते हुए उन्हें अवसरवाद की राजनीति का सम्राट बताया और कहा कि जिस जगह अन्ना के साथ भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन हुआ था, वहां भ्रष्टाचार से बचने के लिए विलाप किया जा रहा है।
तब का वो भ्रष्टाचार विरोधी बताने वाला Arvind Kejriwal आज अपने भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए चीख और चिल्ला रहा था और छिछोरेपन की भाषा पे उतरा हुआ था।
दरअसल केजरीवाल के मंच पर आज कपिल सिब्बल भी पहुंचे हुए थे। सिब्बल कांग्रेस सरकार के उन मंत्रियों में शामिल रहे हैं जिन पर इंडिया अगेंस्ट करप्शन के दौरान केजरीवाल और उनके सहयोगी सबसे ज्यादा मुखर रहे थे। बीजेपी ने अब इसी को मुद्दा बना लिया है।
अवसरवादी राजनीति का एक प्रतिबिंब देते हुए जिन पार्टियों को ये एक समय पर भ्रष्टाचारी कहते थे, जिन नेताओं को भ्रष्टाचारी कहते थे, उनके साथ गले मिलकर दो हज़ार चौबीस में अपने चेहरे को स्थापित करने के लिए आज सुल्तान केजरीवाल शीश महल से बाहर आए।
बीजेपी ने केजरीवाल की भाषा पर भी आपत्ति जताई और इसे खींच की राजनीति बता दिया। दिल्ली में आम आदमी पार्टी की रैली के खिलाफ बीजेपी ने पोस्टर वॉर छेड़ दिया। दिल्ली के अलग अलग इलाकों में बीजेपी ने केजरीवाल पर सीधा हमला करते हुए पोस्टर्स लगाए और पोस्टर में केजरीवाल के सरकारी आवास के रेनोवेशन के मुद्दे पर सवाल उठाए। बैनर पर सीएम केजरीवाल के पैंतालीस करोड़ रुपए रेनोवेशन वाली सरकारी आवास की तस्वीरें लगाई गईं और सेल्फी विद शीश महल नाम से केजरीवाल के खिलाफ बड़ा अभियान छेड़ा गया। पोस्टर में केजरीवाल को दिल्ली को तबाह करने के लिए एक ही बंदा काफी है बताया गया। एक अन्य पोस्टर में लिखा गया कि केजरीवाल जी, हमें भी पैंतालीस करोड़ रुपए वाला आपका राजमहल देखना है। वहीं दूसरे में केजरीवाल के घर का रेनोवेशन पैंतालीस करोड़ का, जवाब दो, ये पैसा तो मेरे टैक्स का है स्लोगन लिखा गया। ये सारे पोस्टर दिल्ली बीजेपी की तरफ से लगाए गए थे। पंजाब की भगवंत मान सरकार ने पेट्रोल डीजल पर वैट बढ़ा दिया, जिससे पेट्रोल नब्बे पैसे और डीजल बयानवे पैसे प्रति लीटर महंगा हो गया। इसके बाद मान सरकार की फ्री बिजली योजना पर भी सवाल उठने लगे, जिसमें लोगों को तीन सौ यूनिट तक फ्री बिजली देने की योजना है। शिरोमणि अकाली दल के अध्यक्ष सुखबीर सिंह बादल ने आरोप लगाया कि लोगों को फ्री बिजली देने के नाम पर उनसे पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ाकर वसूली की जा रही है।
ਇੱਧਰ ਜ਼ੀਰੋ ਬਿੱਲ, ਉਧਰੋਂ ਡੀਜ਼ਲ ਦੇ ਰੇਟ ਤੇ ਪੈਟਰੋਲ ਦੇ ਵਧਾ ਕੇ ਪੈਸਾ ਕੱਢੀ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਅਖੀਰ 'ਚ ਥੋ- ਲੋਕਾਂ ਦੀ, ਜਨਤਾ ਦੀ ਜੇਬ 'ਚੋਂ ਪੈਸਾ ਕੱਢੀ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਆ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਫਰਾਡ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੀ ਕੁਛ ਹੈ ਤੇ ਕਰਦੀ ਕੁਛ ਹੈ।
इस बीच आम लोगों ने भी पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ाए जाने पर नाराजगी जताई और दावा किया कि इससे महंगाई और बढ़ेगी।
महंगाई बहुत हो गया है, पेट्रोल बहुत महंगा हो गया है सर। ये तो पेट्रोल का तो सस्ता होना चाहिए, तो हर एक बंदे का काम आता है पेट्रोल।
लोगों ने आरोप लगाया कि कहने को तो आम आदमी की सरकार है, लेकिन इस फैसले से आम लोगों की जेब पर ही बोझ बढ़ेगा। भारतीय स्टॉक मार्केट एक बार फिर फ्रांस को पछाड़कर दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट बन गया। अमेरिकी शॉर्ट सेलिंग फर्म हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद भारतीय स्टॉक मार्केट को झटका लगा था और हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद अडानी समूह के शेयरों में बिकवाली से जनवरी में स्टॉक मार्केट छठे स्थान पर चला गया था। लेकिन अडानी समूह के शेयरों में आई रिकवरी और विदेशी निवेशकों की तरफ से हुई लिवाली के दम पर भारतीय शेयर बाजार फिर से पांचवें नंबर पर आ गया। बताया गया कि तैंतीस साल में सेंसेक्स साठ गुना बढ़ा और निवेशकों की संख्या ग्यारह करोड़ चौवालीस लाख के पार चली गई। स्टॉक मार्केट साइज के हिसाब से अमेरिका टॉप पर है, जबकि दूसरे नंबर पर चीन है। भारत से आगे जापान और हांगकांग तीसरे और चौथे नंबर पर है। अट्ठाईस मई दो हज़ार सात को भारतीय शेयर बाजार ने एक ट्रिलियन डॉलर यानी करीब बयासी लाख करोड़ रुपए के मार्केट कैप को पहली बार हासिल किया था, लेकिन दो लाख करोड़ डॉलर यानी एक सौ चौंसठ लाख करोड़ के मार्केट कैप को छूने में बाजार को दस साल यानी सोलह मई दो हज़ार सत्रह तक का इंतजार करना पड़ा। हालांकि इसे दो लाख करोड़ डॉलर से तीन लाख करोड़ डॉलर यानी दो सौ छियालीस लाख करोड़ रुपए की यात्रा तय करने में महज चार साल लगे। चौबीस मई दो हज़ार इक्कीस को भारतीय शेयर बाजार ने तीन लाख करोड़ डॉलर के मार्केट कैप को पहली बार छुआ था।
बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव का आज छिहत्तरवां जन्मदिन है। लालू प्रसाद यादव ने सबसे पहले अपने परिवार के साथ जन्मदिन मनाया और ग्यारह तारीख की एंट्री होते ही रात बारह बजे केक काटा। इस मौके पर सिर्फ परिवार के लोग दिखे। लालू प्रसाद यादव के केक काटने की तस्वीरें बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने सोशल मीडिया पर शेयर करते हुए लिखा, देश विदेश में बिहार का नाम रोशन करने वाले मजबूत शख्सियत एवं दृढ़ व्यक्तित्व के धनी, सामाजिक न्याय के प्रणेता आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी को अवतरण दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई। तस्वीरों में लालू यादव के साथ पत्नी राबड़ी देवी, उनकी बेटियां मीसा भारती, रोहिणी आचार्य, हेमा, बेटे तेजस्वी यादव और बहू राजश्री यादव भी दिखीं। इसके साथ ही लालू के बेटियों के बच्चे भी अपने नाना के जन्मदिन पर पटना पहुंचे हुए हैं। लालू के जन्मदिन पर केक कटिंग की तस्वीर में उनके बड़े बेटे तेज प्रताप यादव नजर नहीं आए। तेज प्रताप अपने पिता के बेहतर स्वास्थ्य की कामना के लिए वृंदावन में हैं और अपने अनोखे अंदाज के लिए मशहूर तेज प्रताप ने कैमरे के सामने वृंदावन से ही पिता लालू प्रसाद यादव को वीडियो कॉल पर जन्मदिन की शुभकामनाएं दी।
हाँ पापा, हैप्पी बर्थडे। क्या क्या है? बरसाना में रमेश बाबा।
पिता के साथ वीडियो चैट को तेज प्रताप यादव ने सोशल मीडिया पर शेयर भी किया। सोशल मीडिया से ही तेज प्रताप ने जानकारी दी कि बरसाना के श्री राधा रानी मंदिर में लालू प्रसाद यादव के जन्मदिन पर केक काटा गया और फिर अपने पिता के बेहतर स्वास्थ्य के लिए अलग अलग मंदिरों में पूजा अर्चना करने गए। लालू प्रसाद यादव के जन्मदिन पर पूरे बिहार में आर जे डी कार्यकर्ताओं ने जश्न मनाया। सबसे ज्यादा भीड़ पटना में पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के सरकारी आवास पर दिखी, जहां आर जे डी कार्यकर्ताओं से लेकर नेता, मंत्री और विधायकों का तांता लगा रहा। लालू प्रसाद यादव ने कार्यकर्ताओं और पार्टी के नेताओं के बीच छिहत्तर किलो के लड्डू का बना केक भी काटा, जिसके बाद राबड़ी देवी ने लालू को लड्डू खिलाकर जन्मदिन की शुभकामनाएं दी। इस मौके पर आर जे डी के नेता जबरदस्त उत्साह में दिखे।
आज का दिन सामाजिक न्याय और सद्भावना दिवस के रूप में पूरा बिहार ही नहीं, देश में जहां भी आदरणीय लालू प्रसाद जी के चाहने वाले हैं, जानने वाले हैं, सब लोगों ने इनके क्षेत्र में जन्मदिन को सेलिब्रेट किया है।
लालू प्रसाद यादव खुद बीमारी के कारण अभी भीड़ भाड़ से दूर रहते हैं, लेकिन जन्मदिन के कारण आज कई घंटे तक नेताओं के बीच बैठे दिखे।
आज लालू जी का जन्मदिन है, बड़े धूमधाम से देश भर में बिहार में मनाया जा रहा है। सामाजिक न्याय संप्रदाय के एकता के लालू जी देश के धरोहर हैं।
जन्मदिन के मौके पर कार्यकर्ता लालू यादव के घर पर छिहत्तर टोकरे खाजे की मिठाई लेकर पहुंचे, जिसे बाद में कार्यकर्ताओं के बीच बांट दिया गया। लालू के जन्मदिन पर उनसे मिलने के लिए दिग्गज नेताओं का भी तांता लगा रहा। नाराजगी की खबरों के बीच आर जे डी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह भी लालू को बधाई देने पहुंचे। साथ ही नीतीश की पार्टी जे डी यू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह ने लालू यादव से मिलकर उनके लंबे जीवन की कामना की।
हम सब लोग उनके दीर्घायु जीवन की कामना करने के लिए आए हैं और यह जन्मदिन उनके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि अभी किडनी ट्रांसप्लांट कराने के बाद वो आए हैं।
बिहार विधानसभा के स्पीकर और लालू यादव के बेहद करीबी माने जाने वाले अवध बिहारी चौधरी ने भी राबड़ी आवास पर पहुंचकर लालू यादव को जन्मदिन की शुभकामनाएं दी।
आप जियो हजारों वर्ष,
और दीन दुखिया गरीबों के सेवा करते रहे हैं। आपको रहना आज के परिस्थिति में आपकी सेवा की जरूरत देश को है।
लालू प्रसाद यादव से मिलने आर जे डी के और भी कई दिग्गज नेता पहुंचे, जिसमें श्याम रजक, अब्दुल बारी सिद्दीकी, भोला यादव जैसे लालू के करीबी शामिल थे।
Zee News.